हेलो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं गामा किरणों के बारे में। गामा किरणें क्या होती हैं? ये वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के ऊपरी आवृत्ति के क्षेत्र में होती हैं और इनका तरंग दैर्ध्य लगभग दस पीढ़ी दस मीटर से लेकर दस पीढ़ी चौदह मीटर से भी कम होता है। गामा किरणें जो हैं वे वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के ऊपरी आवृत्ति के क्षेत्र में होती हैं। इनका तरंग दैर्ध्य लगभग दस पीढ़ी दस मीटर से लेकर दस पीढ़ी चौदह मीटर से भी कम होता है। उच्च आवृत्ति का यह विकिरण नाभिकीय अभिक्रियाओं में उत्पन्न होता है। उच्च आवृत्ति का यह विकिरण जो है कहाँ उत्पन्न होता है? नाभिकीय अभिक्रियाओं में उत्पन्न होता है। यह रेडियोधर्मी नाभिकों द्वारा भी उत्सर्जित होता है। यह रेडियोधर्मी नाभिकों द्वारा भी उत्सर्जित होता है। ये चिकित्सा में कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए भी उपयोगी है। गामा किरणें जो हैं रेडियोधर्मी नाभिकों द्वारा भी उत्सर्जित होती हैं और यह चिकित्सा में कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए भी उपयोग में आती हैं। तो आपने देखा गामा किरणें ये वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के ऊपरी आवृत्ति के क्षेत्र में होती हैं। इनका तरंग दैर्ध्य लगभग दस पीढ़ी दस मीटर से लेकर दस पीढ़ी चौदह मीटर से भी कम होता है। उच्च आवृत्ति की यह विकिरण नाभिकीय अभिक्रियाओं में उत्पन्न होता है और यह रेडियोधर्मी नाभिकों द्वारा भी उत्सर्जित होता है। ये चिकित्सा में कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए उपयोगी होता है। ठीक है, अब हम आते हैं सारणी आठ दशमलव एक पे, जिसमें विभिन्न प्रकार के वैद्युत चुंबकीय तरंगों, उनके उत्पादन और संसूचन को सार के रूप में प्रस्तुत किया गया है। जैसा कि पहले बताया गया है कि विभिन्न किरणों के क्षेत्रों के मध्य कोई तीक्ष्ण सीमाएं नहीं हैं तथा यह दूसरे क्षेत्रों में भी व्यापित होती हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं सारणी आठ दशमलव एक के बारे में।